Hello everyone, this is MithileshYadav here. आज हम लोग देखते हैं जो फर्स्ट चैप्टर है उसके कुछ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसके बारे में हम लोग देखते हैं। तो चलिए देखते हैं। आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं फर्स्ट चैप्टर के MCQ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जो इस चैप्टर से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, जो एग्जाम में आए हुए हैं, उनके बारे में हम लोग देखते हैं। तो ये पहला क्वेश्चन जो है हम लोग कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है ये कि a bar of length 6 metre is made of structural steel having the stress strain diagram shown in the figure. The yield stress of the steel is 250 megapascal. Colour change कर लेते हैं। जो यील्ड स्ट्रेस है वो दिया हुआ है 250 megapascal and modulus of elasticity is 200 gigapascal. The bar is loaded axially until it elongate 8.5 mm and then the load is removed. How does the final length of the bar compare with its original length? मतलब ये कह रहा है कि कोई एक बार है स्टील का जिसका जो लेंथ है वो 6 मीटर क्वेश्चन में गिवन है, लेंथ जो है 6 मीटर क्वेश्चन में गिवन है, उसका जो यील्ड स्ट्रेस है उस बार का यील्ड स्ट्रेस कितना है 250 मेगापास्कल दिया है और मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी जो है 200 गीगापास्कल दिया हुआ है। उस बार को हम लोग क्या करते हैं, टेंसाइल फोर्स लगाते हैं और तब तक लगाते हैं जब तक कि वो 8.5 एम एम इलोंगेशन ना हो जाए उस बार के अंदर। जब वो eight five, eight point five M M elongation उस बार के अंदर हो जाता है तो वो लोड जो है हम लोग उसको रिमूव कर देते हैं। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि फाइनल जो इसके अंदर जो चेंजेस आया वो आया तो कितना आया, उसके बारे में हम लोग देखेंगे कि final length of the bar compare with original length जो है वो कितना चेंज हुआ। तो देखते हैं, इसमें सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि गिवन डेटा क्या क्या है। तो गिवन डेटा जो हमारे पास है वो है एक लेंथ जो है वो बार का लेंथ दिया हुआ है 6 मीटर, बार का जो लेंथ है वो 6 मीटर दिया हुआ है। यील्ड स्ट्रेस जो है वो दिया हुआ है, मतलब सिग्मा वाई की वैल्यू दिया हुआ है 250 megapascal. Modulus of elasticity जो ई होता है, ई की वैल्यू दिया हुआ है 200 गीगापास्कल। और जो हमारा स्ट्रेन है मतलब इलोंगेट कितना होगा 8.5 एम एम। तो स्ट्रेन की वैल्यू यहाँ पे कितना दिया गया 8 पॉइंट, मतलब चेंज इन लेंथ जो होगा, बार तो 6 मीटर का था, इसमें जो चेंज इन लेंथ होगा वो होगा 8.5 एम एम का। और जो इलोंगेशन जब हम लोड को रिमूव कर देंगे तो लेंथ का जो ओरिजिनल लेंथ, जो बार का जो लेंथ होगा वो कितना होगा वो हमको कैलकुलेट करना है, ठीक है।
तो इसमें जो था गिवन डेटा जो हमारे पास था, गिवन डेटा जो अवेलेबल था हमारे पास, लेंथ ऑफ स्पेसिमेन कितना था 6 मीटर, तो इसको हम यदि एम एम में कन्वर्ट कर लेंगे तो 6000 एम एम हो जाएगा। सिग्मा वाई जो था यील्ड, यील्ड स्ट्रेस जो था वो हमारा था 250 मेगापास्कल, और जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी था वो 250 गीगापास्कल गिवन था, और इलोंगेशन जो था हमारे पास, चेंज इन लेंथ जो था 8.5 एम एम था। ये डेटा हमारे पास गिवन था, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या किया, और ये हमारे पास जो ये ग्राफ था ये गिवन था क्वेश्चन में कि ये जो हमारा स्ट्रेस स्ट्रेन का जो ग्राफ है तो उसका यील्डिंग दिया हुआ था कितना 250 मेगापास्कल पे, ये हमारा ये जो ग्राफ था वो गिवन था। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे कि total strain due to axial loading, जो टोटल स्ट्रेन आएगा एक्सियल लोडिंग, जब हम लोग टेंसाइल फोर्स लगा रहे थे इस मेंबर में, मान लीजिए ये कोई मेंबर है तो इसके, इस मेंबर में जब हम ये फोर्स लगा रहे थे तो टोटल इसके अंदर जो है स्ट्रेन कितना आया था, तो वो हम लोग कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इलोंगेशन दिया हुआ था, ना कि स्ट्रेन की वैल्यू दिया हुआ था, ठीक है। तो जो स्ट्रेन होता है क्या होता है, change in length upon original length, change in length upon original length, यही तो होता है हमारा स्ट्रेन, ठीक है। तो चेंज इन लेंथ कितना था, चेंज इन लेंथ था हमारा 8.5 एम एम, 8.5 एम एम, और जो ओरिजिनल लेंथ था बार का वो कितना था 6 मीटर, यानी कि 6000 एम एम, ठीक है। जब हम उसको डिवाइड कर दिया उससे तो जो हमारा वैल्यू मिलता है वो कितना मिलता है 1.42 इंटू टेन के पावर माइनस थ्री। ये हमारा आया कितना total strain due to axial loading, ठीक है। मतलब टोटल स्ट्रेन कितना आया, ये एक्सियल लोडिंग जो हम लोग बार में लगा रहे थे, जो भी लगा रहे थे वो लोड अननोन है हमारे पास, इसमें जो हम एक्सियल लोडिंग लगा रहे थे तो कितना स्ट्रेन इसके अंदर आया, जब ये जो है चेंज इन लेंथ जो है, ये चेंज इन लेंथ था कितना 8.5 दिया हुआ था, तो हमारा जो था स्ट्रेन कितना आ गया 1.42 इंटू टेन के पावर माइनस थ्री, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि इलास्टिक स्ट्रेन जो है, इलास्टिक स्ट्रेन कितना हो रहा था। तो इलास्टिक स्ट्रेन जो हमारे पास एक जो है हमारे पास रिलेशंस होते हैं, कौन सा, हुक्स लॉ। हुक्स लॉ क्या कहता है, स्ट्रेस जो है स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। तो इस रिलेशन से हम लोग निकाल सकते हैं, हमारे पास स्ट्रेस हम इस रिलेशन से निकाल सकते हैं। इस रिलेशन से हम लोग जो हमारा यील्ड स्ट्रेस है, यील्ड स्ट्रेस गिवन है क्वेश्चन में, हमारे पास मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी गिवन है क्वेश्चन में, तो हम यहाँ पे स्ट्रेन निकाल सकते हैं, इजीली निकाल सकते हैं। तो इलास्टिक स्ट्रेन जब हम निकालेंगे तो yield sigma Y upon E इस रिलेशन से पुट कर देंगे, ये वाला जो हमारा रिलेशन है वहाँ से हम पुट कर देंगे यहाँ पे, तो सिग्मा वाई अपॉन ई, तो सिग्मा वाई की वैल्यू जो था यील्ड स्ट्रेस जो था कितना था 250 मेगा पास्कल, 250 मेगा पास्कल था, और ई का वैल्यू कितना था दो सौ, 200 गीगा पास्कल। तो जब हम इसको हम मेगा पास्कल में, क्योंकि यूनिट सेम होना चाहिए, जब इसको हम मेगा पास्कल में चेंज कर देंगे तो क्या करेंगे हम 10 के पावर 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि 1 गीगा पास्कल जो होता है वो कितना 1000 मेगा पास्कल के इक्वल होता है, ठीक है। तो इसी तरीके से 200 गीगा पास्कल था तो उसको हम क्या लिख सकते हैं 2 इंटू टेन के पावर 5 या फिर 200 इंटू टेन के पावर 3 मेगा पास्कल, यही होगा। जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आता है वो आता है zero point zero zero one two five, ठीक है। मतलब जो ये स्ट्रेन जो आया किसके कारण, इलास्टिक स्ट्रेन जो आया कितना आया, zero point zero zero one two five. और ये जो होता है डायमेंशन लेस क्वांटिटी होता है स्ट्रेन, इसलिए इसका कोई डायमेंशन नहीं होता है, यूनिट यूनिटलेस क्वांटिटी होता है, सॉरी यूनिटलेस क्वांटिटी होता है, इसलिए इसका यूनिट जो है कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो हमको पता चल गया कि जो है टोटल जो एक्सियल लोड के कारण कितना इसके अंदर स्ट्रेन डेवलप हो रहा था और इलास्टिक स्ट्रेन कितना डेवलप हो रहा था, ठीक है। तो it is clear that strain due to axial loading is greater than, greater than strain due to elastic strain. ये हमको पता चल गया कि स्ट्रेन जो एक्सियल लोडिंग के कारण जितना हो रहा है किसके का से, इलास्टिक स्ट्रेन से, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कि जब टोटल स्ट्रेन जो है इलास्टिक स्ट्रेन को एक्सीड कर रहा है, यानी कि हमारा मटेरियल जो है कहाँ प्लास्टिक में चला गया ना। अब मान लीजिए कि ये हमारा मटेरियल है, यहां तक हमारा यील्ड पॉइंट था, तो यील्ड पॉइंट को एक्सीड कर रहा है जो इलोंगेशन हुआ, यानी कि कहीं ना कहीं ये प्लास्टिक में पहुंच गया। तो प्लास्टिक में पहुंच गया, इसका मतलब क्या होता है, प्लास्टिक का मतलब permanent deformation, means permanent deformation will occurs. इसके अंदर जो है, इस बार के अंदर जो है परमानेंट डिफॉर्मेशन, वो परमानेंट डिफॉर्मेशन हो गया होगा, ठीक है। तो इलास्टिक रिकवरी, इलास्टिक रिकवरी जो है हमारे पास <clears throat> कितना था, सिग्मा वाई अपॉन ई था, मतलब इलास्टिक ये वाला जो था कितना था, zero point zero zero one two five, जो हमारा इलास्टिक स्ट्रेंथ था उसी को हम लोग बोल रहे हैं इलास्टिक रिकवरी, ठीक है। तो वो कितना था हमारा zero point one two five. जब हम ये ग्राफ में देखिए, ये ग्राफ में जैसे कि हमारा ये यील्ड, ये हमारा यील्ड स्ट्रेस था यहाँ पे पॉइंट ए पे, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं इस जो हमारा ये जो इलास्टिक था उसको एक्सीड करके यहाँ पे ये बी पॉइंट तक पहुंच गया होगा। जो हमारा strain energy due to axial loading उसको मान लेते हैं वो कहाँ तक पहुंच गया, बी पॉइंट तक पहुंच गया। और हमारा जो था इलास्टिक के कारण जो हो रहा था वो कहाँ तक, ए पॉइंट तक था। तो कहीं ना कहीं जो बी पॉइंट है वो ग्रेटर है ए पॉइंट से, ठीक है। तो सो परमानेंट स्ट्रेन कितना हो जाएगा, जो परमानेंट स्ट्रेन तो वही हो जाएगा ना कि इलास्टिक जो होता है, इलास्टिक स्ट्रेन जो होता है वो तो फिर वापस आ जाता है, मतलब जब इस, उसको हम लोड रिमूव कर देते हैं, लोड हटा लेते हैं इलास्टिक तक, तो क्या होता है फिर से वो ओरिजिनल पोजीशन में आ जाता है, ठीक है। और जब प्लास्टिक में चले जाता है तो वो ओरिजिनल पोजीशन में नहीं आ पाता है, तो कितना वो जो है वो इलोंगेट हो गया, जब हम अनलोडिंग कर देंगे तो फिर भी वो अपने ओरिजिनल पोजीशन में नहीं आएगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, जो टोटल था मतलब बी, बी पॉइंट तक गया तो ए तक तो वापस आ जाता है, ए तक मटेरियल वापस आ जाता है, तो हम क्या करेंगे बी माइनस ए कर देंगे, बी माइनस ए कर देंगे तो हमको पता चल जाएगा कि कितना था वैल्यू। तो हम वही वन पॉइंट यहाँ पे आप देखिए one point four two into ten के power three minus one point two five into ten के पावर थ्री, यहाँ पे देखिए जब हम ये कैलकुलेशन किए, कैलकुलेट किए इसको, तो 1.42 इंटू टेन के पावर थ्री माइनस, मतलब ये जो था हमारा 1.42 माइनस ये वैल्यू जो हम माइनस कर दिए, तो हमारा जो वैल्यू आता है कितना आता है 1.7 इंटू टेन के पावर माइनस फोर, ठीक है। जो परमानेंट स्ट्रेंथ था हमारे पास उसकी वैल्यू इतनी आई। तो फिर हम क्या परमानेंट डिफॉर्मेशन जब कैलकुलेट करेंगे तो कितना परमानेंट डिफॉर्मेशन कितना हो जाएगा, वो तो स्ट्रेन आया था, ठीक है। तो वन स्ट्रेन क्या मतलब पर यूनिट लेंथ के लिए आया था, तो हमारा टोटल लेंथ कितना था बार का 6 मीटर था, तो इसको हम 6 मीटर से जो है मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल आ जाएगा जो परमानेंट डिफॉर्मेशन हमारे बार में आया होगा। तो हम इसी को क्या किए 1.7 इंटू टेन के पावर फोर इंटू सिक्स थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड मतलब 6 मीटर को हम कन्वर्ट कर दिए एम एम में, तो कितना हो जाएगा 6000 एम एम हो जाएगा। तो इससे हम मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा वैल्यू जो आया 1.25 एम एम आया, ठीक है। ये पॉजिटिव वैल्यू है इसलिए क्या होगा बार जो है वो लॉन्गर आया होगा, ठीक है। नेगेटिव वैल्यू आ जाता तो क्या होता शॉर्टर होता, लेकिन ये पॉजिटिव का वैल्यू है तो यानी कि 1.25 एम एम बार जो है वो लॉन्ग हो गया था। तो ये था ये क्वेश्चन, ठीक है, क्लियर है, यस या नो? ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तो हम लोग देखते हैं चैप्टर फर्स्ट का जो most important multiple choice question है उसके बारे में हम लोग देखते हैं। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हर मतलब एग्जाम में आए हुए हैं वो क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है strain is defined as the ratio of, क्या है, change in length, change in volume to original volume, option B change in length to original length, option C change in cross sectional area to original cross sectional area, option D any one of the above, option E none of the above. तो क्या है स्ट्रेन क्या होता है, change in length to original length. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा B. Question number two, question number two क्या है, Hooke's law holds goods up to, मतलब हुक्स लॉ जो होता है कहां तक वैलिड होता है। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है, हुक्स लॉ जो है कहां तक वैलिड होता है, यील्ड पॉइंट तक, लिमिट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी तक, ब्रेकिंग पॉइंट तक, इलास्टिक लिमिट तक या फिर प्लास्टिक लिमिट तक। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी। हुक्स लॉ जो होता है कहां तक वैलिड होता है, लिमिट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी तक, ठीक है। तो हुक्स लॉ क्या कहता है, ई इज इक्वल टू मतलब स्ट्रेस जो होता है, हुक्स लॉ क्या कहता है, stress is directly proportional to strain. तो हुक्स लॉ कहां तक वैलिड होता है, पॉइंट ए तक। ये जो स्ट्रेस स्ट्रेन का ग्राफ था, तो ये जो हमारा ये पॉइंट था प्रोपोर्शनल लिमिट पॉइंट ए, तो हुक्स लॉ जो है यहीं तक वैलिड होता है। देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन।
Question number three, question number three क्या कहता है कि the materials having same elastic properties in all direction are called. किसी भी मटेरियल्स का जो इलास्टिक प्रॉपर्टी होगा ऑल डायरेक्शन में, सभी डायरेक्शन में सेम होगा, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Ideal materials, option B uniform materials, option C isotropic materials, option D particle materials, option E elastic materials. तो इसको हम लोग क्या बोल देते हैं? Isotropic materials. तो ऑप्शन सी इज करेक्ट। चौथा क्वेश्चन क्या है? चौथा क्वेश्चन है the ultimate tensile stress of mild steel compare to ultimate compressive stress is. The ultimate tensile stress of mild steel is compare to ultimate compressive stress is. जो माइल्ड स्टील का जो कंप्रेसिव अल्टीमेट कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होता है वो tensile compressive tensile ultimate strength stress के कंपेयर में ज़्यादा होगा, सेम होगा, कम होगा, या फिर किसी और फैक्टर पे डिपेंड करेगा। तो option A same, option B more, option C less, या ऑप्शन डी जो है मोर और less depending upon the factor. तो जो अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेस होता है माइल्ड स्टील का as compare to ultimate compressive stress is जो होगा टेंसाइल के कंपेयर में जो कंप्रेसिव होता है वो क्या होता है? मोर होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है, क्योंकि डक्टाइल मटेरियल जो होता है वो <clears throat> कंप्रेसिव फोर्स को ज़्यादा वियर करता है, कंप्रेसिव फोर्स को ज़्यादा हैंडल करता है। तो जो हमारा अल्टीमेट कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होगा किसका? माइल्ड स्टील का, वो ज़्यादा होगा किसके कंपेयर में? अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेस के कंपेयर में। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है, नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following materials is most elastic. इसमें कह रहा है कि कौन सा मटेरियल जो है सबसे ज़्यादा इलास्टिक होता है? Rubber, option A rubber, option B plastic, option C brass, option D steel या ऑप्शन ई ग्लास। तो आपको बताना है कि इनमें से सबसे ज़्यादा इलास्टिक कौन सा मटेरियल्स होता है। तो इलास्टिक मटेरियल जो होता है सबसे ज़्यादा, इसका जो करेक्ट आंसर है option E glass, option E glass. Then उसके बाद कौन सा मटेरियल हो जाएगा हमारा? रबर भी होता है, रबर जो होता है वो ज़्यादा इलास्टिक होता है एज कंपेयर टू स्टील, ठीक है। स्टील जो होता है क्या होता है? प्लास्टिक मटेरियल होता है। इलास्टिक स्टील का जो होता है प्लास्टिसिटी जो है ज़्यादा होता है। प्लास्टिसिटी का मतलब क्या होता है कि उसको हम खींचते जाएँगे खींचते जाएँगे लेकिन वो टूटेगा नहीं। लेकिन इलास्टिक क्या होता है? इलास्टिक ये होता है कि वो टूट जाएगा, एक जो होता है एक पॉइंट पे जाके वो टूट जाएगा, ठीक है। तो स्टील जो होता है प्लास्टिक और रब सबसे ज़्यादा जो मोस्ट इलास्टिक मटेरियल होता है वो कौन सा है? ग्लास है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है सिक्स नंबर क्वेश्चन है, क्या कहता है? The property of material by virtue of which a body returns to its original shape after removal of load is called. जब हम लोड को हटा देते हैं तो वो जो मटेरियल्स है वो अपने ओरिजिनल शेप को रिगेन कर लेता है, ऐसे मटेरियल को क्या बोलते हैं? Option A plasticity, option B elasticity, option C ductility, option D malleability, option E resilience. तो ऐसा प्रॉपर्टीज होता है जो अपना ओरिजिनल शेप को रिगेन कर ले लोड को रिमूव करने के बाद, ऐसी प्रॉपर्टीज को क्या कहते हैं हम लोग? इलास्टिसिटी। क्या कहते हैं? इलास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी होता है जब हम लोड को रिमूव कर देते हैं तो वो ओरिजिनल शेप को रिगेन नहीं कर पाता है, वो क्या होता है? प्लास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी का मतलब होता है permanent deformation. Smaller section by application of tension is called, कौन सा होता है इसको जो बोलते हैं, ऐसा प्रॉपर्टी जो होता है उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? डक्टिलिटी। क्या बोलते हैं? Ductility. Option B is correct. जो हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है नौवां क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। The maximum strain energy that can be stored in a body is known as. The maximum strain energy that can be stored in a body is known as. यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान रखना है, क्या कह रहा है? Maximum strain energy, strain, total strain energy की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी की बात हो रही है। तो मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी जो है स्टोर करता है कोई बॉडी, उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? क्या बोलते हैं हम लोग? मॉडुलस ऑफ रेजिलेंस। क्या बोलते हैं हम लोग? Modulus of resilience. Option D is correct. जो हमारे पास दसवां क्वेश्चन है वो क्या कहता है? The total strain energy store in a body is term as. Total strain energy की बात हो रही है, उसको हम लोग क्या बोल देंगे? रेजिलेंस। क्या बोल देंगे? रेजिलेंस। तो ऑप्शन ए इज करेक्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, वो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? A material capable of absorbing large, large amount of energy before fracture is known as. ऐसा कौन सा मटेरियल होता है जिसकी कैपेबिलिटी होती है लार्ज अमाउंट ऑफ जो होता है एब्जॉर्बिंग जो है वो किसको? फ्रैक्चर, ठीक है, फ्रैक्चर होने से पहले जो होता है लार्ज अमाउंट ऑफ जो होता है एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? क्या बोलते हैं? Ductility, toughness, resilience, shock proof या प्लास्टिसिटी। ऐसे मटेरियल को हम लोग क्या बोलते हैं? Toughness. Option B is correct. Option B is correct. Last question हमारे पास है, क्या है? Limiting value of Poisson's ratio. Limiting value of Poisson's ratio क्या है? ऑप्शन ए माइनस वन से लेके minus five, minus one and point five. Option B जो है माइनस का वन एंड माइनस का पॉइंट फाइव। ऑप्शन सी जो है वन एंड माइनस का फाइव, माइनस का पॉइंट फाइव। ऑप्शन डी जो है जीरो एंड पॉइंट फाइव। तो करेक्ट आंसर जो है इसका क्या हो जाएगा? डी, जीरो एंड पॉइंट फाइव। जो लिमिटिंग वैल्यू होता है पॉइजन्स रेशियो का होता है जीरो से लेके पॉइंट फाइव तक, ठीक है। कितना वैल्यू होता है? जीरो से लेके पॉइंट फाइव तक।
तो पॉइजन्स रेशियो जो होता है अलग अलग मटेरियल के अलग अलग होता है। जैसे कि जो हमारे पास कॉर्क है, कॉर्क है, कॉर्क, कॉर्क का कितना होता है? कॉर्क का होता है जीरो। कितना होता है? जीरो। कंक्रीट, कंक्रीट का कितना होता है? कंक्रीट, कंक्रीट का कितना होता है? पॉइंट वन से लेके पॉइंट टू तक। कितना होता है? पॉइंट वन से लेके पॉइंट टू तक। एल्युमिनियम का कितना होता है पॉइजन्स रेशियो? एल्युमिनियम का जो पॉइजन्स रेशियो होता है zero point three three. Aluminium का कितना होता है? Point three three. Cast iron का कितना होता है? कास्ट आयरन का, कास्ट आयरन का होता है पॉइंट टू से लेके पॉइंट थ्री तक, पॉइंट टू से लेके पॉइंट थ्री तक। स्टील का जो होता है, स्टील का कितना होता है? Point two seven, point two seven से लेके पॉइंट थ्री तक होता है। और यदि कोई मटेरियल जो होता है परफेक्टली इलास्टिक होगा, परफेक्टली इलास्टिक होगा तो उसका कितना होगा? परफेक्टली इलास्टिक मटेरियल का जो पॉइजन्स रेशियो होता है वो पॉइंट, पॉइंट फाइव होगा, पॉइंट फाइव होगा। परफेक्टली इलास्टिक का पॉइजन्स रेशियो क्या होता है? पॉइंट फाइव होता है। तो for engineering materials the value of Poisson's ratio range between zero to zero point five, इसका रेंज होता है पॉइजन्स रेशियो का। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा ये lecture. Thank you very much.